बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर। Hello friends, welcome back to my channel, my name is Ankur Mendiratta. दोस्तों अभी अभी मैं देख कर आया हूं jawan, इसी के बारे में बात करने वाला हूं विदाउट स्पॉइलर, और जो बोलूंगा एकदम सच बोलूंगा, वीडियो को पूरा देख लेना। भाई देखो, मेरे को एक ही डाउट था कि अटली मास तो लेकर आ रहा है, उसके साथ इमोशन होगा या नहीं होगा। इमोशन ऐसा है कि आप थिएटर में रो पड़ेंगे, लिटरली थिएटर में तालियां और चीखने की और सीटियों की आवाज इतनी ज्यादा थी कि कई बार आप डायलॉग नहीं सुन पाएंगे। फिल्म बिल्कुल आपका टाइम नहीं वेस्ट करती है, शुरुआत से लेके कहानी पकड़ती है और भाई साहब चलती हुई चली जाती है। कैरेक्टर डेवलपमेंट इतने सॉलिड है, कहानी के साथ साथ उनको इंट्रोड्यूस किया जाता है। शाहरुख खान, शाहरुख खान की एंट्री आप देखेंगे ना तो टोटल मास है, मास भाई साहब जबरदस्त। सबसे बड़ा रिस्क लिया है शाहरुख खान ने बॉलीवुड के अंदर ऐसी मास सिनेमा करने का। This is not Bollywood film, this is totally south film, totally south. और एटली ने शाहरुख खान को ऐसे अवतार में प्रेजेंट किया है कि आज तक कोई नहीं कर पाया था, और शाहरुख खान ने वो कर दिया है जो कोई सोच भी नहीं सकता था। इसमें आपको एक शाहरुख खान नहीं, कम से कम पांच से छह शाहरुख खान का अवतार देखने को मिलने वाला है, और हर रोल एक से दूसरे से डिफरेंट है, इतनी ज्यादा लेयर्स हैं और उनकी कातिल हंसी, उनकी अदाएं जबरदस्त हैं। बंदे का स्टाइल, बंदे का स्वैग, बंदे की अदाएं जबरदस्त हैं। मां का इमोशन, बाप का जज्बात, बाप बेटा जब साथ होते हैं ना, आप चाहते हो भी अपनी पलक नहीं झपका पाओगे, ये बात की गारंटी है। भाई बूढ़ा शाहरुख खान जो बना है ना, ओहो, वो जब सिगार पीता है ना, उससे बढ़िया सिगरेट आज तक किसी नहीं पी। मैं सोचता था कि बॉलीवुड में अजय देवगन से बढ़िया कोई सिगरेट नहीं पी सकता, पर आज जो शाहरुख खान ने दिखाया है ना, पागल कर दिया बंदे ने, पागल। ऐसे सिगार पीता है भाई साहब, एक्शन सीक्वेंस के बीच में सिगार अंदर चली जाती है, फिर बाहर आ जाती है, ओह पागल हो जाओगे। इंटरवल ब्लॉक भूल के भी मिस मत करना। इंटरवल ब्लॉक ऐसा ब्लॉग है जो आज तक आपने नहीं देखा होगा। रोंगटे खड़े हो जाएंगे, लिटरली रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मजा आ गया ये सब चीजें देखकर भाई साहब, बवाल लेवल बनाया है, बवाल। उसके बाद इंटरवल के बाद भी कहानी रुकता ही नहीं है भाई, इमोशन कूट कूट के भरा हुआ है, कूट कूट के भरा हुआ है। मां और बेटे के जज्बात दिखाए हैं, बाप का भाई साहब अंदाज जो दिखाया है, बाप बेटे के लिए क्या कर सकता है और बेटे का बाप के लिए कितना ज्यादा इमोशन होता है। बाप बेटे की और मां बेटे की कहानी है, कसम से लिटरली यार खा गया अटली, खा गया। इस फिल्म के बाद अटली की इतनी डिमांड बढ़ने वाली है बॉलीवुड के अंदर, भाई साहब वो रुकने वाले नहीं है, वो रुकने वाले नहीं है, वो इस टाइम टॉप पर पहुंच चुके हैं तमिल इंडस्ट्री के अंदर, और बॉलीवुड में उनको भाई मुंह मांगा पैसा मिलने वाला है। शाहरुख खान किंग खान ऐसे नहीं कहलाते। अगर ये फिल्म 700 करोड़ इंडिया नेट से कम करती है तो ये अंडर परफॉर्मर मानी जाएगी, अंडर परफॉर्मर, उससे एक रुपया भी कम करती है, क्योंकि इस फिल्म में इतना पोटेंशियल है, इतना पोटेंशियल है। एक्शन सीक्वेंसेस, वो ट्रक वाला चेस सीक्वेंस आप देखोगे तो पागल हो जाओगे, जिस तरीके से वो बेल्टों की मार मारता है, ओ हो हो हो, और भाई साहब क्लाइमैक्स तो बहुत जबरदस्त है। विजय सेतुपति के बारे में क्या बोलूं, कम बोलता है पर खतरनाक बोलता है। कम बोलने के बाद भी बावजूद उसके रोल में कमी नहीं है। नयनतारा बहुत ही स्वीट लगी है, जबरदस्त। और पांचों लड़कियों की जो गैंग है वो बहुत जबरदस्त है। शाहरुख खान इसमें सेनापति है तो लड़कियां इसमें रानियां हैं, रानियां। इस तरीके से अटली ने इस फिल्म को प्रेजेंट किया है। ये फिल्म मिस कर दी तो सब कुछ मिस कर दिया। This will become the year biggest blockbuster. 2023 की सबसे बड़ी बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर बनने वाली है, कोई नहीं रोक सकता। ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर। कल से तुम थिएटर कम पड़ने वाले हैं, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि जितनी स्क्रीन लगा लो पब्लिक दीवानी हो चुकी है। ऐसा रिस्पॉन्स, ऐसा रिस्पॉन्स आज तक नहीं देखा। अब इस वीडियो के लिए एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा भाई, दस हजार लाइक आने चाहिए, इससे कम तो बनता ही नहीं है। जहां शेयर करना है मारो भाई साहब, पांच तो पट्टियां खरीदी है मैंने, अब इसका बदला मुझे चाहिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब से। वीडियो में इतना ही, और जाओ थिएटर में मचा दो, शाहरुख खान खा गया। Thanks for watching.